हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आइए हम रामदाने के लड्डू बनाते हैं। ये रामदाना हमने धुल कर साफ़ कर लिया है, सुखा लिया है और फिर इसको एक दिन ठंडा कर लिया है। ये आधा केजी रामदाना हमने लिया हुआ है और इसके लिए हमें एक लोहे की कढ़ाई और सूती कपड़ा चाहिए, थोड़ा बड़ा कपड़ा हो, ऐसे मोड़ कर हम इसको ले लेंगे, इसी से इसको दबाएंगे। और ये कढ़ाई हमारी लोहे की है, थोड़ा मोटी लें, वैसे उसमें भी बन जाता है जहाजी में भी, लेकिन स्टील में नहीं बनता रामदाना भूनते। इसको हम एक एक चम्मच या दो चम्मच भी डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और इसको हम ऐसे दबा के चलाएंगे कपड़े से, इसको करछे से नहीं चलाते हैं, इसको कपड़े से दबा के भूनते हैं। थोड़ा पहली बार है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, नहीं तो फिर आप तुरंत डालोगे तो तुरंत चिटकने लगेगा। ये देखिए अब गर्म हो गया है तो फूटने लगा है, ऐसे ही लावा फूट जाता है। आप इसको घर पे भून सकते हैं, वैसे ये भुना भुनाया पैकेट भी आता है, लेकिन हम इसको घर पे साफ़ सुथरा भून रहे हैं। इसको ऐसे कढ़ाई में भून लेते हैं, तुरंत हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और अगर नीचे ज़्यादा फैल रहा है तो आप पेपर भी बिछा सकते हैं नीचे, और नहीं तो थोड़ा बड़ा बर्तन लें, जैसे हमने बड़ी कढ़ाई ली हुई है। ये देखिए तुरंत डाला और तुरंत सब लाए, लावा अच्छे से फूट रहा है, देखिए कितना बढ़िया। और इसको हम ऐसे ही भून लेंगे दो दो चम्मच करके, एक चम्मच दो चम्मच आप भून सकते हैं। ये थोड़ा सा पड़ता है तभी फूटता है अच्छे से, ज़्यादा अगर डाल देंगे इकट्ठे तो फिर अच्छे से नहीं फूटेगा। इसी तरह हम सारा भून लेते हैं। ये हमने भून लिया है। ये देखिए आधा केजी रामदाना में कितना ज़्यादा हो गया है, पूरी थाली भर गई है। ये देखिए अब बिल्कुल अच्छे लावा बन गए हैं। अब इसके लिए हम सीरा तैयार कर लेते हैं। इसको हम गुड़ के सीरे से बना रहे हैं और लड्डू इसका हम बनाएंगे। ये आधा केजी गुड़ हमने लिया हुआ है और इसमें हम छोटी ग्लास से आधा ग्लास पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस गुड़ गलाने के लिए पानी डालना है। ज़्यादा पानी हम डालेंगे तो और बहुत देर तक हमको इसको पकाना पड़ेगा। इसको हम ऐसे चला के मीडियम फ्लेम पर पका सकते हैं आराम से। ये देखिए ऐसे घुल गया है पूरा गुड़। अब इसको हम आठ से दस मिनट तक पकाएंगे गुड़ को। ये जब कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब इसको हम चेक करेंगे पानी में और देखिए कि इसकी गोली बन रही है कि नहीं बन रही है। अगर नहीं बन रही है तो थोड़ा सा और पका लें, और अगर बन रही है तो गुड़ तैयार हो गया है सीरा हमारा।
ये देखिए गोली बन रही है इसकी। तो अब हमारा सिरा तैयार है बिल्कुल। अब हम इसकी फ्लेम बंद कर देते हैं और ये लावा जो हमने भूना है इसको हम अच्छे से ऐसे ऊपर ऊपर से निकाल लेते हैं। तो जो नीचे इसका नहीं फूटा होगा वो रहता है तो दांत में किटकिटाता है, उसको हम नीचे करके निकाल देंगे। ऐसे ऊपर से थाली हिला हिला के सारा निकाल लेंगे। तो जो लावा फूटा हुआ है वो ऊपर आ जाएगा। इसको आप चलनी से भी चाल कर निकाल सकते हैं। रामदाना छोटा होता है वो उससे चल के निकल जाता है नीचे से। और इसको ऐसे ही निकाल लेंगे सारा। ये देखिए अच्छा सा लावा निकल आया है। और ये नीचे का ये बच गया है, इसको हम इसमें नहीं इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो ये दांत में किटकिटाएगा। और ये बढ़िया रामदाना एकदम साफ़ सुथरा निकल गया है। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे और इसको हम एक बार डालकर, आधा लगभग डालकर चेक करेंगे और अगर कम पड़ेगा तो फिर से डालेंगे, सारा इकट्ठा ना डालें। अगर नहीं होगा तो फिर हम और डालेंगे और इसको ऐसे ही मिला लेंगे अच्छे से। और ये अगर कम गुड़ सिरा पका रहता है तो ये लावा सब बुझ जाता है। और अगर सिरा आपका पका रहेगा खूब बढ़िया तो ये कुरकुरे लावे से बढ़िया लड्डू रामदाने के तैयार हो जाते हैं। ये बिल्कुल आसान है, आप घर पे बना सकते हैं। इसको लोग घर पे कम ही बनाते हैं कि इसमें झंझट रहता है, इसमें कुछ झंझट नहीं है। थोड़ा टाइम तो लगता है भूनने में और बाकी ये बहुत अच्छा बनता है। ये देखिए ज़्यादा पतला सिरा ना रहे, सिरा अच्छा रहेगा तो बढ़िया ये लड्डू बनेंगे। ये हमने अच्छे से मिला लिया है इसको और हम थोड़ा सा पानी हाथ में लगा के इसके लड्डू बनाएंगे और गरम गरम में ही बनाएं, ठंडा ना होने दें, नहीं तो नहीं बंधेगा। और इसको हम जल्दी जल्दी बनाएंगे और बहुत हल्के हाथ से दबाएं, बहुत तेज़ से ना दबाएं। ये देखिए बढ़िया लड्डू तैयार हैं। इसको आप छोटे बड़े आकार में बना सकते हैं जैसे चाहें और इसको बनाकर आराम से एयर कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में रखें जिससे ख़राब नहीं होगा। इसको आप एक महीना तक स्टोर कर सकते हैं और ये व्रत में भी अच्छा रहता है। जैसे कोई व्रत है, एक दो ऐसे ही खा सकते हैं, दूध में भी डालकर खा सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो ये आप ज़रूर ऐसे ही बनाएं। व्रत में तो बहुत बनता है और ये हमारे उत्तर भारत में गणेश चतुर्थी में भी बनता है।
इसको ऐसे ही थोड़ा सा इसमें ध्यान रखें कि कहाँ क्या करना है। थोड़ा सा ताव मिल जाएगा तो बहुत अच्छा बनेगा ये। इसे हम इसको सारा बना लेते हैं, तुरंत बन जाता है। अब ये बहुत जल्दी जल्दी बनेगा। ऐसे ही बांध लेते हैं। ये हमने सारा बना लिया है और ऐसे ही आप बनाएं। देखिए बिल्कुल टाइट बना हुआ है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए फोड़ा है अंदर, अंदर भी बिल्कुल लावा बड़े-बड़े हैं। ऐसे ही बनाएं। बाय।